हेलो बिटा चलिए question देखते हैं इस question में आपसे क्या पूछा गया है structural formula of ethine तो इसके अंदर जो suffix है y-ne ये क्या show कर रहा है कि carbon carbon के बीच में triple bond present होगा eth जो आ रहा है word root ये क्या show कर रहा है यहाँ पर 2 carbon होने चाहिए ठीक है आप पहचानो इन चार option में से कौन सा सही है option number 1 देखो triple bond दिख रहा है triple bond तो यहाँ पर भी है बट यहाँ पर number of carbon 3 है जिसके लिए हम प्रॉप लगाते है तो यह तो नहीं आएगा ये भी नहीं है तो option number 1 जिसके अंदर हमारे पास triple bond भी है और 2 carbon भी है यह हमारा right answer जाएगा